वेल, अगर आप Share Market में ट्रेड करते हैं तो आपने अभी तक india vix के बारे में कई जगह से सुन लिया होगा कि india vix अगर आपको पता लग जाए तो आप ये पता लगा सकते हैं कि nifty कितना बढ़ सकता है, कितना गिर सकता है। वेल, आज हो सकता है इस पॉइंट ऑफ टाइम तक आपको india vix के बारे में बहुत ज्यादा जानकारी ना भी हो, पर इसीलिए इस वीडियो को देखना जरूरी है, क्योंकि आज मैं आपको बताना चाहूंगा इस वीडियो को अगर आपने पूरा देखा तो आपको india vix का कंसेप्ट पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। एंड यस, आपको एक अच्छी प्रोबेबिलिटी के साथ आप पता लगा सकते हैं कि nifty एक साल में कितना बढ़ सकता है, कितना गिर सकता है, एक महीने में कितना बढ़ सकता है, कितना गिर सकता है, एक हफ्ते में कितना बढ़ सकता है और कितना गिर सकता है, और एक दिन में भी कितना बढ़ सकता है और कितना गिर सकता है। अब अगर आपको इतना सब कुछ india vix से पता लग सकता है तो समझते हैं इस vix को सबसे पहले। अब vix का मतलब होता है वॉलेटिलिटी इंडेक्स, इसे हम फियर इंडेक्स भी बोलते हैं। सो फियर इंडेक्स का मतलब क्या हो गया कि आपको vix बताता है कि मार्केट में डर कितना है, डर का माहौल कितना है। आप समझिए, यहां पर 2008 में india vix इंट्रोड्यूस हुआ था। एनएसई डेटा पब्लिश करता है india vix का। कैसे करता है आज आपको ये भी पता लगने वाला है। थोड़ा सा हम डिटेल में भी बात करेंगे सो that अगर आप पहले से ट्रेड कर रहे हैं तो आप इस वीडियो से काफी सारी वैल्यू लेकर जाएं, और अगर आप नए भी हैं तो कंसेप्ट तो मैं सारे क्लियर करने वाला हूं। अब यहां पर ये जो ओरिजिनली vix का कंसेप्ट है ना, आज की डेट में India के अंदर हम india vix बोलते हैं, बट इंटरनेशनली अगर आप देखेंगे एस एंड पी vix होता है, और ये शिकागो बोर्ड ऑप्शन एक्सचेंज ने 1993 में इंट्रोड्यूस किया था। अब अभी तक india vix को देखकर बहुत सारे लोग ट्रेड भी करते हैं। किस तरीके से काम करता है समझाता हूं। उससे पहले एक मिथ के ऊपर बात कर लेते हैं, क्योंकि ये ज्यादातर लोगों को अभी तक ऐसे ही लगता है। लोगों को vix के बारे में बहुत ज्यादा नहीं भी पता होता, तो बस इतनी सी चीज पता होती है, और ये मिथ है एक्चुअली। वो क्या है पहले मैं वो बता देता हूँ। लोगों को ऐसा लगता है कि अगर मार्केट गिरती है तो जो vix है वो बढ़ता है। तो यहां पे मार्केट है, अगर मार्केट गिरेगी तो लोगों को क्या लगता है कि vix बढ़ेगा, और अगर vix बढ़ता है, यहां पे अगर vix आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है तो लोगों को लगता है कि मार्केट गिरेगी। तो मार्केट को देखकर लोग vix को देखते हैं कि भैया मार्केट गिर रही है, vix बढ़ रहा है, और अगर vix बढ़ रहा है तो मार्केट गिरेगी। But this is not true in all the cases. In most of the cases ऐसा होता है, पर यह सही नहीं है। क्यों नहीं है, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। अभी हम सब ने लॉकडाउन को फेस किया। लॉकडाउन के टाइम में एग्जाम्पल ले लेते हैं एक शू कंपनी का, एक ऐसी कंपनी जो जूता बना रही थी। अब लॉकडाउन में लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे तो जूते नहीं खरीद रहे थे। उस कंपनी की लॉकडाउन की वजह से एक क्वार्टर की सेल्स खराब हो जाती है। अब जब क्वार्टर की सेल्स खराब हो जाती हैं और रिजल्ट आता है तो उस कंपनी का शेयर का प्राइस टूटने लगता है। लॉकडाउन में तो टूट ही रहा था, उसके बावजूद भी जब कंपनी का रिजल्ट आता है तो भी उसका शेयर का प्राइस गिरने लगता है। तो यहां से शेयर का प्राइस गिर रहा है। अब यहां पर एक चीज समझनी है, ये मैं आपको बताना चाहूंगा, जो vix होता है वो इंडेक्स के लिए होता है। जैसे कि हम बात कर रहे हैं S and P 500 की या nifty की, तो इंडेक्स के लिए हम vix यूज करते हैं। और जब हम इंडिविजुअल शेयर्स की बात करते हैं, हम बात करते हैं ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट्स की, तो वहां पर हम आईवी की बात करते हैं, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी की बात करते हैं। तो यहां पर एक चीज समझिए, शेयर का प्राइस गिर रहा है, पर अब वो क्वार्टर खत्म हो गया, लॉकडाउन खत्म हो गया, अब सब कुछ सही चल रहा है, शूज दोबारा से बिकना शुरू हो गए हैं। अब अभी भी शेयर का प्राइस तो नीचे गिर रहा है, पर क्या इस वक्त, क्योंकि लोगों को ऐसा मिथ लगता है कि अगर मार्केट गिरेगी तो श-, अ, vix ऊपर जाएगा या आईवी ऊपर जाएगी, ऐसा जरूरी नहीं है। हो सकता है उस टाइम पर एक्चुअल में आईवी भी गिर रही हो, और अगर आईवी गिर रही है मतलब वॉलेटिलिटी कम हो रही है, लोगों के अंदर फियर कम हो रहा है कि भैया अब शूज तो ठीक बिक रहा है, आगे ठीक हो जाएगा, तो ये हमें आईवी बता रहा है। यहां से आप एक चीज समझ सकते हो कि अगर आईवी गिर रही है और शेयर का प्राइस भी गिर रहा है, तो हो सकता है फियर क्योंकि कम हो रहा है, शेयर का प्राइस अब बढ़ जाए, यहां से बाउंस बैक कर जाए। तो ये चीज समझनी जरूरी है, and this is a perfect scenario to understand this. But generally क्या होता है, जब मार्केट में मार्केट गिर रही होती है, क्रैश होता है, तो डर का माहौल आना शुरू हो जाता है, करेक्शन होती है तो डर का माहौल बनना शुरू हो जाता है, और डर का माहौल का मतलब ही क्या है कि vix ऊपर जाएगा। तो ज्यादातर केसेस के अंदर ये ठीक है कि मार्केट अगर गिरती है तो vix बढ़ता है, बट हर बार ऐसा होगा ये जरूरी नहीं है। तो ये मिथ आपका क्लियर करना जरूरी था। अब हम आ जाते हैं उसी बात पे जिस बात के लिए आप ये वीडियो को देख रहे हो कि भैया हम तो nifty के अंदर ट्रेड करते हैं, सर आप सीधा बताओ कि vix से nifty के ऊपर क्या फर्क पड़ता है, और दूसरी चीज हमें ये जानना है कि vix को देखकर, खासकर india vix को देखकर हम nifty को कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि nifty कितना बढ़ेगा कितना गिरेगा। अब मैं आपको यहां पर समझाने की कोशिश करता हूं, एक कंसेप्ट समझना है। जो ये vix होता है, अब ये vix दिखता कहां पर है, मिलेगा कहां पर? आपके पास आज की डेट में ना चीजें बहुत आसान हो गई हैं, मैं आपको दिखाना चाहूंगा। आप सिंपली या तो गूगल कर लीजिए। देखिए अगर आप गूगल पर जाएंगे, वैसे तो डेटा सारा एनएसई पब्लिश करता है, बट आपके लिए मैं चीजें आसान कर रहा हूं। आप सीधा गूगल पर जाएंगे, आप india vix लिख देंगे, आपको india vix का नंबर आ जाएगा। और what you can do, आप जा सकते हैं एनएसई India की वेबसाइट पर, यहाँ पे मार्केट डेटा पे क्लिक करिए, इंडिसेस पे क्लिक करिए, और उसके बाद सारे इंडिसेस आपके सामने आ जाएंगे। और यहाँ पर आपको india vix भी दिखेगा, जो कि आपको दिख रहा है 20.79 का, तो आपको india vix यहाँ पर दिख रहा है। सिमिलरली आपको यहाँ पर nifty भी दिख रहा है, nifty नेक्स्ट 50 दिख रहा है, तो सबका यहाँ पर आपको जो करंट प्राइसिंग है यहाँ पर दिख रही है। अब अगर आपको यहाँ पर india vix दिखता है 20.79 का, इसका मतलब क्या है? ये डेटा आपको कहाँ से मिल रहा है तो आपको समझ आ गया, बट अब यहाँ पर समझना जरूरी है। nifty आपने देखा, अ, 15,810 पे क्लोजिंग हुई है, तो यहाँ पे 20.79, ये जो मैं 20.79 लिख रहा हूं इसका मतलब क्या होता है, पहले इसे समझते हैं। vix हमारा 20 का है, vix हमारा 21 का है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, पहली बात तो ये डेटा एनुअल होता है, सालाना। इसका मतलब ये है 20.79% nifty एक साल के अंदर बढ़ भी सकता है, गिर भी सकता है। कितना परसेंट? 20.79%। और ये कौन बता रहा है? ये एनएसई बता रहा है india vix के माध्यम से। सो वॉलेटिलिटी इंडेक्स हमें क्या बता रहा है कि जो nifty है 20.79% बढ़ सकता है, 20.79% गिर सकता है एनुअली एक साल में। अब यहाँ पर एक चीज और है, वो मैं आपको बताता हूँ। अब हमें एनुअल से क्या लेना देना यार। अब बहुत सारे लोग तो सिर्फ यहाँ पर शॉर्ट टर्म में trade करते हैं, मंथली trade करते हैं, वीकली trade करते हैं, डेली trade करते हैं, intraday कर रहे हैं। सो यहाँ पर ये समझना जरूरी है कि भैया एनुअली तो मुझे पता लग गया कि nifty आज के हिसाब से हमें लग रहा है कि 20.79% बढ़ सकता है, गिर सकता है, प्रोबेबिलिटी हमारे सामने आ गई। बट यहाँ पर एनुअल की जगह मंथली प्रोबेबिलिटी क्या है? अगर हम एक मंथ की बात करें सो हमारे सामने मंथली प्रोबेबिलिटी क्या है। अगर हम वीकली बात करें, एक हफ्ते के हिसाब से nifty कितना बढ़ सकता है, गिर सकता है, या अगर मैं डेली के हिसाब से बात करूं तो ये कैसे पता लगेगा? क्या कोई फॉर्मूला है जिससे आपको ये पता लग जाए? एनुअली तो आपको पता लग गया, मंथली, वीकली और डेली कितना nifty बढ़ सकता है, गिर सकता है। सो, यहां पर बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है, मैं आपको समझाना चाहूंगा। एनुअली तो आपको समझ आ गया साल के हिसाब से, मंथली बात करते हैं। साल में कितने महीने होते हैं? आप कहोगे 12 महीने होते हैं, वेरी नाइस। हफ्ते कितने होते हैं? आप कहोगे 52 हफ्ते होते हैं, वेरी नाइस। दिन कितने होते हैं? आप कहोगे 365 दिन होते हैं। अब आपको करना क्या है, इन तीनों का स्क्वायर रूट निकाल लेना है। अब ये स्क्वायर रूट हम क्यों निकाल रहे हैं, एक सिंपल सी कैलकुलेशन के लिए अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं। सो एनुअली आपको vix का यहाँ पर पता लग गया कि 20.79% आपका nifty बढ़ सकता है, गिर सकता है, तो vix आपके सामने 20.79 है। अब यहाँ पर हम एक छोटी सी कैलकुलेशन करेंगे, मैं कैलकुलेटर खोल लेता हूं आपके लिए। हम बात कर रहे हैं स्क्वायर रूट ऑफ 12 का। सो ये आपके सामने आ गया 3.46। 3.46 एक नंबर है जो आपके सामने आपके लिए आ गया है। नाउ व्हाट टू डू, आपके पास जो भी इस वक्त हमारे सामने vix की वैल्यू है दैट इज 20.79। 20.79 का जो आपको दिख रहा है कि vix है, इसे आप डिवाइड कर देंगे सिंपली 3.46 से, 3.46, 6% जो ये 6 आया है, ये 6% आपने अभी कैलकुलेट किया है। प्रोबेबिलिटी ऑफ nifty जो है कि वो कितना ऊपर और कितना नीचे जा सकता है in one month, it is 6% की nifty 6% ऊपर और 6% नीचे जा सकता है। अब ये आप और कैसे एक्यूरेटली डिफाइन कर सकते हैं? 15,800 की आपने अभी क्लोजिंग देखी। सो, अगर मैं 15,800 की बात कर रहा हूं, यहां पर दोबारा से कैलकुलेटर खोल रहा हूं, थोड़ा सा टाइम जरूर ले रहे हैं क्योंकि कंसेप्ट समझाना जरूरी है। 15,800 nifty का करंट लेवल है प्लस सिक्स परसेंट, तो nifty एक महीने में 16,750 तक जा सकती है। और जब हम गिरने की बात कर रहे हैं तो 15,000 से 6% गिर भी सकती है, माइनस सिक्स परसेंट कर लेंगे। सो हमारे पास एक क्लियर रेंज आ गई, 16,750 तक जा सकती है और गिरने को 14,850 तक गिर सकती है। ये रेंज आपने निकाली किस तरीके से? सिंपल एक कैलकुलेशन आपने करी कि nifty की जो भी रेंज है साल में वो 20% से ज्यादा ऊपर जा सकती है, 20% से ज्यादा गिर सकती है, बट एक महीने के अंदर 6% की वॉलेटिलिटी nifty में देखने को मिल सकती है। ये आपको पता लगता है इस सिंपल फॉर्मूले से। अगर हम यहां पर बात कर रहे हैं वीकली, हम बावन हफ्तों की बात कर रहे हैं, तो अब आपको क्या करना है, वीकली एक हफ्ते में nifty कितना बढ़ सकता है, कितना गिर सकता है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल हमारे पास कैलकुलेशन है कि हम यहाँ पर स्क्वायर रूट ले लेंगे 52 का, हमारे पास फिगर आ गई 7.21 की। अब हम क्या करेंगे, हम 20.79 को डिवाइड कर देंगे 7.21 से, हमारे पास फिगर आ गई 2.88। अब ये 2.88% है, इसका मतलब क्या है कि वीकली 2.88% nifty बढ़ सकता है या गिर सकता है। सिमिलरली अगर आपको एक दिन की रेंज निकालनी है तो यहां पर आप क्या करेंगे, 365 का आप स्क्वायर रूट ले लेंगे। अब ये बिल्कुल इजी हो गया आपके लिए भी है कि आप इसे खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर हम ये बात कर रहे हैं यहाँ पर डेली की, तो यहाँ पर आप स्क्वायर रूट ले रहे हैं 365 का, जो कि आ गया 19.1। अब आप क्या देखते हो कि जो vix है वो कितना चल रहा है, 20.79 डिवाइड बाय 19.1। सो ऑलमोस्ट एक परसेंट के आसपास आप देखते हो कि एक दिन के अंदर आज के vix को देखकर आप पता लगा सकते हैं कि मार्केट एक परसेंट ऊपर या एक परसेंट नीचे जा सकती है। यहां पर आपने खुद कैलकुलेट किया कि सालाना प्रोबेबिलिटी 20.79% की है nifty के ऊपर या नीचे जाने की, एक महीने के अंदर 6% की है, एक हफ्ते के अंदर 2.88% की है और एक दिन में एक परसेंट nifty बढ़ सकता है, nifty गिर सकता है। ये आपने india vix को देखकर कैलकुलेट किया है। अब यहां पर इससे क्या आप रेंज प्रेडिक्ट कर सकते हो? जैसे अभी हमने मंथली रेंज प्रेडिक्ट करी तो आपको ये पता लग गया कि nifty अगर अभी 15,800 है सो एक महीने के अंदर 16,750 या 14,850 तक nifty जा सकता है, ऊपर भी और नीचे भी। इससे आपको क्या पता लगेगा? अब यहाँ से आप क्या कुछ ऑप्शन स्ट्रैटेजी समझ रहे हैं, दिमाग में कुछ स्ट्रैटेजीज आ रही हैं। अभी तक हमने स्ट्रैटेजीज के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं। अगर आपने ऑप्शन स्ट्रैटेजीज के ऊपर अभी तक कंप्लीट प्लेलिस्ट नहीं देखी हमारी तो आई बटन पे लिंक है, फ्री में आप बहुत सारी ऑप्शन स्ट्रैटेजी सीख सकते हो। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर भी आप एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी को यूज कर सकते हैं, वो कौन सी है, I am just going to tell you. अब एक चीज समझिए, यहाँ पर जो हमने 365 की बात करी, अब साल में दिन तो 365 होते हैं, बट अगर मैं आपसे एक बात बोलूं कि क्या 365 दिन trading होती है, आप कहोगे नहीं होती जी। तो ये याद रखना, ये 365 trading डेज है। अब मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एनएसई ये डेटा देता है हमें, एनएसई हमें देता है कि भैया vix का क्या प्राइस चल रहा है इस वक्त। अब यहाँ पे एक सवाल है मेरा, एनएसई को ये vix जो निकालता है, ये कैलकुलेशन करता है, ये कैसे करता है? ये करता है वो ऑप्शंस को देखकर, ऑप्शंस के प्रीमियम्स को देखकर ये एनएसई डेटा निकालकर आपको देता है। तो आपको निकालने की जरूरत नहीं है डेटा को खुद से, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर मैं आपको ऑप्शन चेन भी दिखाना चाहूंगा। देखिए यहाँ पे nifty 15,810 पे क्लोजिंग हुई। अब यहाँ पे एक्सपायरी की बात कर रहे हैं हम 7 जुलाई की, जो कि हमारी वीकली एक्सपायरी है। यहाँ पर हम 30 trading डेज की बात कर रहे हैं। उसके आसपास अगर आप देखेंगे तो कौन सा आपको यहाँ पर एक्सपायरी दिखेगी, आपको दिखेगी एटीन्थ ऑफ अगस्त की एक्सपायरी। अब देखिए इसके अंदर थोड़ा सा लिक्विडिटी कम है, तो यहाँ पर 15,800 फिर भी trade होता हुआ आपको दिखेगा। 15,800 का अगर आप कॉल साइड पर देखेंगे तो ऑप्शन का प्रीमियम कितना है, 503, और यहाँ पर है 434। आपके लिए चीज़ों को मैं थोड़ा सा कैलकुलेट करके दिखा रहा हूँ, अभी आपको समझ नहीं आया होगा, बट कैसे कैलकुलेशंस होती हैं आपको अभी पता लगने वाला है। सो मैं यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ऑन कर देता हूँ so that you can see everything. So मैं यहाँ पे कैलकुलेटर अपना खोल देता हूँ और यहाँ पे आपके लिए कैलकुलेट करते हैं। तो अभी हम 15,800 की बात कर रहे थे, 503.70 प्लस 434.70 हमारे सामने आ गया 938.4 का रेट। सो ये 938.4 जो है यहाँ पे हमारे लिए, ये वो प्रीमियम है जो आप कमा सकते हैं if you use a option strategy. अभी हम ऑप्शन स्ट्रेटजी पे बात करनी है। तो अब यहां से क्या पता लग रहा है, अगर मैं बोलूं ये 938 जो है ये कितना परसेंट है 15,800 का। सो आप कहेंगे सर इसे डिवाइड कर देते हैं हम और इसे 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो तकरीबन आपको दिख रहा है 5.93। ये 5.93 जो है ये परसेंट है 15,800 का। अब यहां पर आइए, एक महीने की हमने कुछ कैलकुलेशन करी थी, ये थी हमारी मंथली कैलकुलेशन कि एक महीने में nifty कितना ऊपर कितना नीचे जा सकता है। तो आपने कैलकुलेट किया था लगभग 6% nifty ऊपर या नीचे जा सकता है। तो लगभग हम एक महीने की जो बात की बात कर रहे हैं, 30 trading डेज की बात कर रहे हैं, उससे यहाँ पर जो 6% आ रहा है ये प्रीमियम का प्राइस आ रहा है। ये जो vix की कैलकुलेशन होती है ये ऑप्शन चेन को देखकर ही होती है, ऑप्शन के प्रीमियम्स के हिसाब से होती है। तो ये आप कर सकते थे, बट बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं जाएंगे हम, क्योंकि india vix की वैल्यू तो एनएसई आपको वैसे ही दे रहा है, आप गूगल पे लिखेंगे तब भी आपको मिल जाएगी, बट आपको पता होना ज़रूरी था, इसलिए मैंने आपको ये कैलकुलेट कर कर भी दिखाया, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों की, और चीज़ों को समझ अगर आपको आ गई तो आप बेहतर trade कर पाएंगे आगे के लिए। अब यहाँ पर इससे आप स्ट्रैटेजीज अलग-अलग यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये रेंज पता लग रही है कि nifty जो है एक महीने के अंदर 6% ऊपर या नीचे जा सकता है, बट आपको लग रहा है चांसेस है यार इसके बीच में ही रहेगा, इस रेंज के बीच में रहेगा, तो आप क्या कर सकते हैं, आपको बहुत सारी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज मैंने सिखाई हुई हैं, आप चाहें तो स्ट्रैडल बना सकते हैं और स्ट्रैडल को शॉर्ट कर सकते हैं। तो स्ट्रैडल का मतलब क्या होता है? स्ट्रैडल का मतलब होता है सिंपली सेम 15,800 की अगर अभी स्ट्राइक प्राइस चल रहा है तो सेम स्ट्राइक प्राइस का कॉल और पुट ऑप्शन, और अगर आप शॉर्ट कर रहे हो तो दोनों को हमने बेच दिया। अगर हमने दोनों को बेच दिया यहां पर, तो इससे होगा क्या, आपका जो प्रीमियम है ना, जो आप अगर खरीदते, जो आप देने वाले थे, वो आप कमा सकते हैं। और इस तरीके से आप यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग भी कर सकते हैं। अब बहुत सारी स्ट्रैटेजीज यहाँ पे बन सकती हैं जो कि हम आने वाली वीडियोस में सीखने वाले हैं, क्योंकि आप जितना इंटरेस्ट दिखाएंगे ना मुझे उतना मजा आएगा कि आपको और इन्फॉर्मेशन देने में। सो, आज हमने india vix को काफी हद तक समझा है। मैंने आपको क्या-क्या समझाया उसे समझ लेते हैं। मैंने आपको बताया india vix की जो वैल्यू होती है वो एनुअल वैल्यू होती है, और आप चाहें तो मंथली, वीकली और डेली वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं बाय, अगर आप मंथली करना चाहते हैं स्क्वायर रूट ऑफ 12 यूज कर सकते हैं, उसकी वैल्यू जो निकलेगी उसे आप डिवाइड कर देंगे जो भी वैल्यू है india vix की। सिमिलरली वीकली अगर आपको कैलकुलेट करना है कि vix की वैल्यू क्या रहेगी, तो आप क्या करने वाले हैं, आप स्क्वायर रूट ऑफ 52 जो वैल्यू आएगी उसे आप जो vix की वैल्यू है, vix की वैल्यू को डिवाइड कर देंगे जो हमारा स्क्वायर रूट ऑफ 52 है, जिससे आपको एक परसेंटेज पता लग जाएगा। एंड सिमिलरली डेली के लिए भी। तो ये आप खुद से कर सकते हैं। अब मान लेते हैं मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूं, क्योंकि कमेंट आप करेंगे तो मजा आएगा। vix जो है वो 20 नहीं है, vix हो गया 40। सो, अगर vix 40 हो जाता है तो मंथली, वीकली और डेली क्या प्रोबेबिलिटी रहेगी nifty के ऊपर या नीचे जाने की, आप कमेंट करके बताएंगे। Very nice. सो आपको फियर इंडेक्स के बारे में पता लगा, ये आपको पता लगा कि अगर मार्केट में फियर बढ़ता है तो india vix भी बढ़ता है, और जनरली क्योंकि फियर बढ़ता जब है तो मार्केट नीचे जाती है। But it is not all the time true कि जब मार्केट नीचे जा रही है तो india vix ऊपर ही जाएगा। मैंने आपको एक एग्जांपल लेके बताया था कि ऐसा भी हो सकता है कि प्राइस नीचे जा रहा हो और vix भी या इंप्लाइड वॉलेटिलिटी भी नीचे जा रही हो, एंड अगर वो नीचे जा रही है तो कुछ टाइम के बाद आपको दिख सकता है कि जो स्टॉक का प्राइस है, क्योंकि वॉलेटिलिटी की हम बात कर रहे हैं, वो ऊपर भी आ सकता है। So I hope this video was very informative. आपके बहुत सारे सवाल हो सकते हैं, अब वो सवाल आप जी खोल के पूछिएगा कमेंट्स के अंदर, क्योंकि नेक्स्ट वीडियोस हम आपके सवालों के जवाब देने के लिए बनाएंगे। ये india vix को भी आप बहुत बार कमेंट में लिख चुके हैं कि india vix के ऊपर वीडियो चाहिए, इसीलिए this was on demand video, और ऑन डिमांड वीडियो आपके लिए और भी आती रहेंगी। फाइनली अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिएगा जिससे वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। अगर आप Stock Market में नए हैं और आपके पास अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लीडिंग ब्रोकर्स का लिंक है, आप एंजल वन पर जाके फ्री में अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। इनफैक्ट आप रेफर एंड अर्न करके भी वहां पे पैसे कमा सकते हैं। So it is a good option, you can go for Angel One. Finally I will see you in the next video. Facebook पर वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, इससे आने वाली एक भी वीडियो आप मिस ना करें। I will see you in the next video. Till that time you go self made.